हेलो स्टुडेंट्स हिंदी की कक्षा में आपका स्वागत है आपके परिक्षा नजदीक आ रही है और आपके मन में बहुत सारा डर भी होगा तो आपके मन का डर हम आज दूर करने वाले हैं और आपके लिए लेकर रहे हैं यानकी लास मिनट रिविजन और यहां पर हम आपको हिंदी के गाइडेंस लेक्चर के बारे में भी बताएंगे आपको परिक्षा में क्या क्या करना है और कौन से आसान तरीके से आप अच्छे मांक स्कोर कर सकते हैं पेपर पैटर्न यानकी प्रशन पत्र का प्रारूप सबसे पहले हम प्रशन पत्र का प्रारूप देखेंगे कि हमें कैसे प्रशन पत्र जो है वो अपना तैयार करना है अंक वी वहजन आएगा उसमे, रिटन एक्जाम ये आपके दो समिस्टर में डिवाइड किया गया था, फर्स समिस्टर आपका हो चुका है, अब है सेकें समिस्टर, जो 40 मार्क का है और फर्स समिस्टर 40 मार्क, तो टोटल आपके मार्क्स हो गे, 80, यान की 80 अंक का ये दोनों semester का exam हो आपका project के लिए आपके 20 marks अब प्रश्न पत्र का प्रारूप देखते हैं section A 20 marks का जो आपका ये exam होगा उसमें section A 20 marks का आएगा उसमें प्रस्ताव लेखन 12 अंक का और उसके बाद पत्र लेखन जो है वो 8 अंक का आएगा section B भी 20 marks का section B में गद्य 10 marks के लिए आएगा और पद्य 10 marks के लिए एकांकी संचय भी आपका 10 marks के लिए और नया रास्ता 10 marks का इसमें से ये चारों पुस्तकों में से कोई दो पुस्तक ही आपको जो है उसके प्रश्न लेने है जो आपके पाठ्थे क्रम में है इनमें से दो पठी पुस्तकों के ही प्रश्नों के उत्तर लिखने है जैसे गद्य ये अनिवारिय है ये सभी को अनिवारिय है यानकी इसक गद्य यानिकि ये तो सबको कमपल सरी है वो है 10 मांका और फिर है एक आंकी संचे 10 मांका तो टोटल हो गया 20 मांक उसके बाद गद्य 10 अंका नया रास्ता 10 अंका तो हो गया आपका 20 अंक अब यहां पर गद्य और पद्य गद्य और एक आंकी गद्य और नया रास्ता तो आप आपके स्कूल के पाठ्यवक्रम के अनुसार ही आपको प्रश्णों के उत्तर लिखने हैं समय का निर्धारण यानकी टाइम मैनेजमेंट यहाँ पर सेक्शन ए पहला प्रश्ण आएगा आपका प्रस्ताव लेखन उसके लिए आपको टाइम मिलेगा 30 मिनट्स यानकी 30 मिनट में आपको अपना प्रस्ताव लेखन कंप्लीट करना है और उसमें आपके आएंगे पांच क्वेश्ण पांच में से कोई एक आपको हल करना है और उसके अंक होंगे आपको 12 और 30 मिनट एक्सपेक्टेड मार्क्स यानकी 12 में से 12 अंक भी आप ला सकते हैं दूसरा पत्र लेखन उसके लिए आपको मिलेगा 20 मिनट का टाइम तो इसलिए आपको 20 मिनट से ज्यादा टाइम नहीं लेना है क्योंकि अगर आप 20 मिनट से ज्यादा टाइम लेंगे तो बाकी के प्रश्न का हल कैसी करेंगे तो उसमें आपका ज्यादा टाइम लगेगा तो पत्र आएगा आपका आठ मार्क तो टोटल कितना हो गया 20 अंक 50 मिनट अब है सेक्शन बी साहित्य सागर गद्य ये तो अनिवारिय है इसका एक क्वेशन के लिए 5 मिनट और आपके टोटल 4 क्वेशन जो है वो आपको हल करने है जिसके अंक है 10 उसके लिए आपको 20 मिनट का टाइम मिलेगा यान की 4 प्रशनों के लिए 20 मिनट एक प्रशन के लिए 5 मिनट का टाइम मिलेगा एक्सपेक्टेड मार्क यान की 10 में से 10 भी आप ला सकते हैं क्योंकि अगर आप बहुत अच्छा लिखेंगे आपका पेपर का प्रजेंटेशन अच्छा होगा तो आप तीनों में से कोई एक पाठ्य पुस्तक के ही आपको प्रशने हल करने हैं जो आपकी विद्याले में पढ़ाया गया है तो इनके लिए भी समय है 10 अंक हैं और समय 20 मिनट और एक प्रशने के लिए आपका 5 मिनट तो ये भी 10 में से 10 यान की टोटल 20 अंक हो गए आपके और 40 म हो गया है अब यहां पर स्कीम ऑफ मार् Dragовых अंक वीवाजन कहां पर आपको कितने अंक लाने हैं या कौंसा प्रशन कितने अंक का है प्रसाव लेखन 12 आंक यहां पर हिंदी के प्रशन पत्र में प्रसा लेखन के 5 विशाः गात्यां यानकी आपको पांच टॉपिक दिये जाते हैं और इन में से किसी एक विशे पर लगभग 200 शब्दों में आपको प्रसाव लेखन लिखने के लिए कहा जाता है। उसके लिए कुल अंक है 12 और प्रसाव लेखन के लिए आपका समय है 30 मिनट। प्रसाव लेखन लिखते समय बहुत सारी बातें ध्यान में रखनी होती हैं और हम अगर इन बातों को ध्यान में नहीं रखेंगे तो हमारा प्रसाव लेखन अच्छा नहीं हो पाएगा। और वैसे तो आपने पूरी तैयारी कर ली है, अगर ये सारे पॉइंट आपको मिल जाए, फिर तो सोने में सोहागा, तो आप बहुत अच्छा प्रश्नपत्र हल कर सकते हैं, विशय का मनन और चिंतन, यानि कि यहाँ पर विशय को पहले मन में सोचना है, चिंतन करना है, कौन हमभाग, मध्यभाग और अंतिमभाग, यान कि सबसे पहले सब्जेक को आपको डिस्क्राइब करना है, उसके बाद उसके जो वी फाइदे और नुकसान है, उनके बारे में एंड में जो है उपसंघार यान कि कनक्लूजन आपको करना है, प्रस्तूती करण पर ध्यान देन वर्णनात्मक, भावात्मक, विचारात्मक और चित्रों के आधार पर हो सके तो थोड़ा सा कम कोशिश करना बाकी जो चार है विवरनात्मक, वर्णनात्मक, भावात्मक और विचारात्मक ये निमन लिखने के लिए आसान होते हैं और आपके पास इनको लिखने के लिए सारे पॉइंट्स होते हैं चित्रों के आधार पर क्या है कि अगर आपका ये थोड़ा भी गलत हो जाए तो आपके अंक जो है वहाँ पर कट सकते हैं प्रसाव लेखन लिखने के लिए अंक विवाजन निम्न प्रकार से होता है अब देखवा प्रसाव लेखन भी लिखते हैं तो उसके लिए अंक विवाजन भी अलग-अलग तरीके से कहां पर आपको कितने अंक दिये जाते हैं सबसे पहले प्रसावना प्रसावना में कविता श्लोग दोहा गीत और उक्ति इसके लिए आपको दो अंक दिये जाते हैं हम प्रसाव लेकर लिखते हैं तो वहाँ पर क अभी-कभी हम क्या डालते हैं कवीता डाल देते हैं दोहा डाल देते हैं जैसे समय पर अगर लिख रहे हैं तो उसमें एक दोहा डालते हैं काल करे सो आज कर आज करे सो अब पल में परले होईगी बहुरी करोगे कब तो इस प्रकार के अगर हम श्लोग वगरा डालते हैं तो ह में अच्छे मांक्स मिलते हैं दूसरा परिछेद यानि की पैरग्राफ का उचित विवाजन करना है आपको कौन से पैरग्राफ में क्या लिखना है वो पैरग्राफ आपको अच्छे से डिवाइड करना है विशेवस्तु एवं विचारों की सपस्टता जब भी आप ये विशेवस्तु और आप क्या लिखना चाहा रहे हैं वो एकदम सपस्ट होना चाहिए उसके लिए आपको साथ अंक मिलते हैं भाषा की शुद्धता और वर्तनी के लिए एक अंक भाषा शुद्ध होनी चाहिए वर्तनी यानकी स्पैलिंग मिस्टेक होगा तो अर्थ का अन और वर्तनी पर ध्यान देना है दूसरा है उपसंगहार मैं भी एक अंक अब पत्र लेखन के लिए कुल अंक होते हैं आपके आठ ये भी कैसे डिवाइड किया गया है यानकि पत्र आपके दो प्रकार के होते हैं आपचारिक और अनपचारिक यानकि फॉर्मल और इनफॉर इन्फॉर्मल लेटर जो है वो ज्यादा स्कोरिंग होता है वजाए इन्फॉर्मल लेटर के तो देखते हैं कैसे आप उसमें मार्क्स लेकर आ सकते हैं हिंदी के प्रश्न पत्र में आपचारिक और अनपचारिक दोनु पत्र दिये जाते हैं किसी एक विशय पर आपको 120 शब उभर नहीं है जहां पीकल लिखना प्रधाना चारे हो गया या कोई और पद के लिए उचित जो है और पत्र लिखने वाले को यानि की जो प्रेशक होता है पत्र लिखने वाला उसका एडरस उपर यानि की लेफ साइड में होना चाहिए और उसके बाद दिनांक लिखा जाता है पत्र की शुरुवात जो है वो अभिवादन और संबोधन से होनी चाहिए पत्र लिखने वाले को पत्र के बाई तरव यान की लेफ्ट साइड पर अपना एडरस और दिनांक लिखना चाहिए पत्र को दो या तीन भागों में विवाटना है यानि कि जब आप पत्र लिखते हैं तो एक पहला पेरग्राफ फिर एक दूसरा पेरग्राफ होता है उसको व्यवस्तित रूप से लिखना चाहिए अनावश्यक विस्तार नहीं करना चाहिए हमें बहुत ज़्यादा पत्र को बढ़ा चड़ा कर लिखना नहीं है पत्र के अंत में समापन सूचक शब्दों के साथ पत्र लिखने वाले का हस्ताक्षर और नाम होना चाहिए समापन सूचक मतलब होता है जब हम पत्र समाप्त करते हैं तो आपका आग्याकारे शिश्य या शिश्या लिखते हैं या भवदी या भवदिया लिखते हैं तो वो जो है आपको उचस्तान पर लिखना है वहाँ पर नाम या हस्ताक्षर आपको लिखना है भाषा की शुद्धता पर विशेज ध्यान देना चाहिए हिंदी में तो भाषा की शुद्धता पर विशेज ध्यान देना ही पड़ेगा थोड़ा भी grammatical mistake हो जाता है या कारक की गलती हो जाती है तो वहाँ पर वाक्य का अर्थ बदल जाता है इसलिए आपको भाशा शुद्ध लिखनी है और उसका जो व्याकरण है उसका भी शुद्धताते प्रयोग करना है पत्र लेखन के लिए अंक विवाजन देखी अब क्या होता है प्रेशक का पता दिनांक सेवा में पद और पता और विशय के लिए दो अंक विशय व्याक्या explanation of subject matter के लिए पाँच अंक और अंत में जो भावदिय भावदिया या आप अपना पता लिखते हैं उसके लिए एक अब यह हुआ हमारा section A section B आप सभी को पता है कि आपके पाठ्य पुस्तक में से कौन से chapter reduce किये गए हैं कौन से chapter आने वाले हैं तो यहां पर कोई दो पुस्तकों से आपको प्रश्न लिखने हैं B संक का है साहित्य सागर सब के लिए अनिवार्य है उसमें किसी के लिए कोई option नहीं है दूसरा साहित्य सागर पद्य है एकांकी संचय है और नया रास्ता है साहित्य सागर गद्य के लिए 10 माक्स 20 मिनट का टाइम और बाकी इन तीनू पुस्तकों के लिए गद्य पद्य एकांकी संचय नया रास्ता तो ये तीन जो है वो 10 माक के लिए है अब दोनू मिलाकर 20 अंक हो जाता है और आपको मिलता है 40 मिनट का टाइम अब गद्य में देखो कौन कौन से चैप्टर आपके आने वाले हैं अननेसेसरी कोई भी चैप्टर आप ना पढ़ है आपको सिर्फ चार ही चैप्टर पढ़ने है चार चैप्टर बहुत अच्छे से पढ़िये कहानी आपको याद हो जाएगी तो कोई भी प्रश्न आप आसानी से लिख सकते हैं यह गद्य में चार चैप्टर है बड़े घर की बेटी भीड में खोया हुआ आदमी और भेड़े और भेड़िये दो कलाकर तो बहुत आसान से चैप्टर है आपने पढ़े भी है आपकी तैयारी तो पूरी हो गई है पर आपको अच्छे अंक लान सूर के पद, विनय के पद और चलना हमारा काम है यह चार पोयम आपके आएंगे और हर एक चैप्टर में से हर एक कविता में से एक-एक ही प्रशन आएगा तो आपको सारे चैप्टर प्रपेर करने option के लिए कुछ भी छोड़ना नहीं है क्योंकि हर एक चैप्टर से एक प डाली और दीबदान नया रासा एक उपन्यास है कुछ-कुछ स्कूलों में ये बुक पड़ाई जाती है तो यहां पर 14 अध्याय से 26 अध्याय तक के प्रशन पूछे जाएंगे तो आपको 14 अध्याय से 26 अध्याय तक पूरा याद करना है अब section B है ध्यान देने योगिय बातें क्या-क्या हैं दिखो section B में अभी प्रशन पतकरिका में चारों पुस्तकों के प्रशन दिये जाते हैं उनमें से किसी दो पुस्तकों के प्रश्णों का उत्तर लिखना ही अपेक्षित है मतलब आपको सिर्फ दो पुस्तकों का लिखना है या तो गद्य तो अनिवार्य है या एकांकी या पोयम या नया रास्ता प्रतिक प्रश्ण अनिवार्य है और हर प्रश्ण के लिए आपको पाच मिनट का टा पहले दो प्रश्णों के दो दो अंक जो स्टार्टिंग में मतलब आपके चार प्रश्ण आएंगे पहला प्रश्ण दूसरा प्रश्ण उसके लिए दो दो अंक और फिर जो तीसरा और चौथा है उसके लिए तीन तीन अंक तो हो गया कितना आपका दस दस अंक पहले दो प् यानि कि जो टूटू माक के हैं उनके लिए आपको 6-7 लाइन लिखना है और जो 3 माक के हैं उसके लिए 8-10 लाइन कम से कम आपको लिखना है सेक्शन B में अब ध्यान देने योग्या क्या क्या बात है सेक्शन B में आपको क्या क्या ध्यान देना है सबसे पहले प्रत्येक उत्तर के लिए 2 में से अधिक्तम 2 और 3 में से अधिक्तम यानि कि धाई या 3 अंक मिल सकता है आपको अब प्रतेक प्रश्णों के उत्तर सही और स्पष्ट पूर्ण वाक्य में लिखना चाहिए हर एक प्रश्ण का उत्तर आपको एकदम सही स्पष्ट एकदम क्लियर और पूर सेंटेंस में लिखना है सेंटेंस को अधूरा नहीं करना है वाक्य में कहां पर क्रिया आएगी और कहां पर कारक आएगा ये चीज़ का आपको बहुत ध्यान देना है उत्तर में वर्तनी और वाक्य रचना और भाषा की सुद्धता पर ध्यान देना है आपको जब आप उत्तर लिखते हैं तो वर्तनी वाक्याप कैसे बना रहे हैं और उसकी शुद्धता पर विशेज ध्यान देना जरूरी है अब सेक्शन बी में ही और ध्यान देने योग्य बातें क्या क्या हैं देखिए हमें क्या क्या चीजों का ध्यान देना है प्रतेक पाठ का गध्य में प्रतेक पाठ का उद्देश और सार्थकता याद कर ले क्योंकि उद्देश और सार्थकता तीन अंग के लिए आता ही आता है अगर आप चारी पाठ तो है चार पाठ का अगर उद्देश और सार्थकता याद कर लेंगे तो आपको आसानी से जो है तीन अंक मिल जाएंगे और मुख्य पात्रों का परीचे भी पढ़ लेंगे अगर पात्र परीचे पढ़ लेंगे तो उनके बारे में जो भी प्रशना आएगा आसानी से लिख सकते हैं पाठ का अगर पात्र परीचे पढ़ लिया तो आपको पूर में क्या मूल भाव है उसका केंद्री भाव मूल भाव और केंद्री भाव एकी शब्द है तो मूल भाव भी आ सकता है केंद्री भाव भी आ सकता है और कवी परीचे अवश्य पढ़ ले क्योंकि कवीता में कवी परीचे आता ही आता है सूर्दास और तुलसी दास जी का कवी परीचे तो अवश्य पढ़ है क्योंकि इसके पूरे पूरे चांसेज है आने के अब एकांकी संचे में पाठ का उद्देश सार्थक्ता और पाठ से क्या सीख मिलती है ये सब पढ़ना अनिवार्य है ये भी आप पढ़ लें एकांकी संचे में सिर्फ आपको दो ही पाठ आन सूखी डाली और दीबदान बस दोनों का सार्थक्ता और उद्देश पढ़ लें और देखिए फिर आपके माक्स कोई काट नहीं सकता पात्रों का परीचय भी याद करना अवश्य क्योंकि पात्र परीचय तो बहुत जरूरी है अगर आप पात्र परीचय नहीं तो आपको कहानी कैसे याद होगी इसलिए मुख्य पात्रों का परीचय अवश्य पढ़ लें जैसे सूखी डाली में दादा मूल राज बेला इंदू परेश तो ऐसे मुख्य पात्रों के बारे में थोड़ा पढ़ लें दीबदान में जो है वो पन्ना उदैसिंग वनवी और कीरत बारी जिसने कुवर उदैसिंग की जान बचाई थी तो इन पात्रों के बारे में पढ़ना जरूरी है अब है आपका नया रास्ता नया रास्ता जो है वो एक उपन्यास है तो इसमें 26 अध्याय है जिसमें से आपके 14 से लेके 26 तक ही आने वाला है उपन्यास का देश्य पढ़ ले दूसरा मुख्य पात्र सबको पता है मीनू अमित नीली मा सुरेंद्र और दया राम जी और माया राम जी तो इड़के पात्र परीचे थोड़ा आप लोग याद कर ले तो आपको परिक्षा में ये बहुत मदद मिलेगी क्योंकि एक दिन पहले आपको ये तयारी करनी है तो इस शौट में आपको बताया जा रहा है जहां पर आप बहुत कम समय में अच्छे अंक लेकर आ सकते हैं अब यहां पर है पत्र लेखन पत्र लेखन दो प्रकार के होते हैं आपचारिक और अनपचारिक तो यहां पर आपचारिक पत्र के बारे में बत परिचे, सबसे पहले प्रेशक का पता, दिनांग, फिर विशे, फिर पत्र जो है, वो समापन और निवेदन और पूरा नाम इन पर ध्यान देना है आपको, अब आपचारिक पत्र का प्रारूप देखें कैसा होता है, सबसे पहले प्रेशक का पता आप लिखेंगे, फिर दि सीवर का पता और उसका नाम लिखना है, उसके बाद एक लाइन छोड़नी है, विशे, उसके बाद आपको पत्र की शुरुआत करनी है, यह है आपका पूरा फॉर्मेट पत्र का, जहां पर आपकी कोई गलती नहीं होगी, यह है टिकेट, पत्र के अंत में हमें टिकेट बन है, यह लेफ्ट साइड में पत्र भेजने वाले का पता, पते के नीचे पत्र लिखने वाले की तिथी, यहनकी डेट लिखना आनेमारी है, और दिनांक उसी दिन का लिखे, जिस दिन पत्र लिखा गया है, अब संबोधन के बाद अविवादन लिखना आविश्यक है, अव समाप्त करने के बाद संबोधन के अनुसार जो है वो अभी निवेदन लिखना भी आवश्यक है अब यह है अनौप चारिक पत्र का जो है यह प्रारूप है तो इसी प्रकार से आपको अनौप चारिक पत्र का फॉर्मेड बनाना है और आपचारिक पत्र का भी मैंने दिया है आपके लिए जो आसान है आप उसी को अटेम करें और जो आपचारिक है वो ज़्यादा स्कोरिंग है अच्छे अंक पाने के लिए अच्छा प्रेजेंटेशन होना बहुत आवश्यक है अगर पेपर का प्रेजेंटेशन अच्छा होगा तो आपको माक्स भी अच्छे मिलेंगे अब यहाँ पर यह हमारा पूरा पेपर है जो आपका एक्जाम आएगा 20 माक्स का जो है वो सेक्षन ए आएगा इसमें आपके 5 प्रेजन जो है वो प्रसाओ लेखन के आएगी तो यह 5 प्रेजन दिये है देखे स्टार्टिंग का एक फिर यह होगे 4 अब आपको दिया है एक चित्र लेखन तो कहीं लोग चित्र लेखन वाला लिखते है उसको आप लिखें ऐसा मैं नहीं पूर्वक देखें उसमें क्या कहा गया है वो पूरी बातें लिखें अगर वो चित्र से हटकर आप उसका content लिखेंगे तो आपको वहाँ पर अच्छे अंग्स मिलना थोड़ा मुश्किल है तो इसलिए जो विशय अच्छे से आपको आता ह जिसके बारे में आप ज्यादा लिख सकते हैं वही लिखें यहां पर प्रश्ण नंबर दो यानि की पत्र लेखन है जिसमें दो पत्र दिये हैं और अपचारिक और अनपचारिक जो आठंका है और 120 शब्दों में आपको लिखना है और नेक्स्ट है आपका section B section B में देखे 20 माक का साहित्य सागर के कौन-कौन से प्रश्ण दिये गए है इसी प्रकार के प्रश्ण आपके जो है पेपर में आएंगे लाल बिहारी के किस कथन से आनंदी को दुख पहुचा और क्यों यानि कि ये बड़े घर की बेटी का है दूसरा है यात्रा के दिन लेखक को कैसा अनुभव प्राप्त हुआ तो समझ गये होंगे ये कौन से पार्ट से है बीड में खोया हुआ अदमी नेक्स्ट है जंगल में प्रजातंतर की सापना के विशय में भेड़ों ने क्या सोचा तो ये है हमारा भेड़े और भेड़िये लास प्रश्ण है नाम से ही आपको पत ही आना है साहित्य सागर गध्य मेंसे भी और एकांकी संचै में भी अब पद्य में देख से नेकर पंसरी हैं और समक्रप्त की अतीति के औज मन पर रीती रिवाजु का चितरन किन तो यहां पर पद्य यानि की पोयम का मेगाय उसे दिया है दूसरा क्रिश्ण ने अपनी हट पूरी करवाने के लिए मा से क्या कहा था तो यह है आपका सूर के पद गौवाला यह है विनय के पद तुलसी रासजी द्वारा रचित और लास्ट है चलना हमारा काम है यह चार कविताओं के प्रश्ण यहां पर दिये हैं तो आपके लिए अब कोई भी कविता को जो है वो छोड़ना नहीं है वो सारे कविताएं आपको पढ़नी है क्योंकि हरे कविता से एक प्रश्ण अवश्य आ रहा है यह नया रास्ता है तो नया रास्ता वाले जो स्टुडेंट है वो नया रासता के ये सारे प्रश्नें हल करेंगे एकांकी संचै सिर्फ दो चैप्टर है कांकी संचै में सुखी डाली और ordीब दान कितना असान है दो ले चैप्टर पढ़ने आपको तो दो चैप्टर में से दो दो प्रश्न आएंगे देखिए पहला प्रश्न सब डालियां सासाथ फलने फूलने से क्या आशय है दालियां शब्द का प्रयोग किसके लिये हुआ है तो यह सुखी डाली कोई तुम्हारा आदर नहीं करता अब सब क्यों अच्छी लगी समझा कर लिखिए ये दीबदान से नाम से ही पता चल रहा है दीबदान एकांकी के शीशक की सार्थक्ता बताईए और एकांकी के माध्यम से एकांकी कार ने क्या शिक्ष्या दी है यानि कि उद्देश सार्थक्ता और सीख यानि कि एकांकी से हमें क्या सीख मिली है यह सब आपको पढ़ना है क्योंकि इस में से कोई न कोई एक प्रश्णतों आना ही आना है अब निम्ने लिखित एक विशेपर 250 शब्दों में यानि की पेपर का प्रजेंटेशन कैसा होना चाहिए वो हमने यहां पर बताया है आप देखिए कैसा प्रजेंटेशन होना होना चाहिए फूरे के पूरे अंक पाने के लिए यहां पर यह बारे मां अंक का जो है ऐसे writing है पहला वाला इसके बारे में हमने यहां पर बताया है आपको पांच में से कोई एक करना है तो ऐसे यहां पर एक प्रश्न का उत्तर दिया है भरी जिंदिगी में रिष्टे नातों की एहमियत खत्म होती जा रही है इसके क्या कारण है और आप इन रिष्टों को सजोने के मनुष्य और अनुभाव से बहुत को सिखाता है और अपने बच्पन के दिनों की किसी ऐसी सुखद घटना का वर्डन कीजिए जिसने आपके जीवन में नई सीख दी हो और भावी जीवन में वो आपके लिए उप्योगी सिद्ध हुआ हो दूसरा प्रशन है किसी भी देश के निर्मार तथा विकास में वहां के विद्यार्थी वर्ग का विशेश योगदान होता है इस उक्ति के आलोक में बताए कि विद्यार्थी किस प्रकार अपने देश को उन्नती के सिकर पर पहुँचाता है अब यहाँ पर थर्ड प्रशन राते काली निसका वर्णन चोता है कहानी लेखन यानि कि मौलिक कहानी आ बैल मुझे मार अब लास्ट वाला है चितरे लेखन तो आपको इन में से कोई एक करना है तो पहला वाला जो है यहाँ पर किया गया है उत्तर एक का दूसरा तो ऐसे आपका प्रजेंटेशन होना चाहिए देखिए दो पेज कम से कम आपको लिखने है दो सो शब्दों का है अब पत्र लेखन आठ माक का है तो उसके लिए आपको क्या करना है देखो दो प्रशन दिये है उसमें से किसी एक प्रशन का उत्तर लिखना है और आपका किसे लिखना है पत्र विद्याले के प्रधानाचारिय को और विशय के लिए आपको एक अंक मिलता है और विशय क्या है विद्याले में बैटमिंटन के प्रिक्षिशन की सुविधा प्राप्त करवाने है तू पत्र तो क्वेश्चन में आपको अंसर मिल जाता है इसलिए बहुत अच्छे तरीके से लिख सकते हैं दूसरा आपका मित्र किसी खेल प्रतियों गिता में भाग लेने के लिए विदेश यात्रा पर जा रहा है मंगल कामना करते हुए उसे पत्र लिखना है तो यहां पर आपको अपने मित्र को पत्र लिखना है और यह है आपका अनौप आपचारिक पत्र जहां पर कोई आपचारिकता नहीं होती है और आपचारिक पत्र में एक नम फॉर्मल्टी आपचारिकता से पत्र लिखना है और बहुत कम शब्दों में लिखा जाता है यहां पर यह है हमारा आपचारिक पत्र आपका प्रजेंटेशन ऐसा होना चाहिए पता उसके बाद दिनांग, विशे, माननिय, महोदय यानकी स्कूल के प्रिंस्पल को लिख रहे है तो यहाँ पर आपको पता जो है वो आपका पता नीचे भी आप लिख सकते हैं याने की सधन्यवाद, आपका आज्याकारी, शिश्य, वहाँ पर भी एड्रस लिख सकते हैं और फर्स्ट में यानि की प्रेशक का पता शुरुवात में भी आप लिख सकते हैं और यह है आपका टिकेट का प्रारूप तो आपने देखा इसमें आठ में से आठ वंक मिले हैं क्योंकि कोई भी गलती नहीं है और कोई भी वर्तनी में भी गलती नहीं है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं साहित्य सागर गद्य के चार प्रशन दिये गए है और इन चारों प्रशनों का उत्तर आपको कैसा लिखना है यानि कि आपका प्रेजेंटेशन कैसा होना चाहिए तो साहित्य सागर में चार चेप्टर के आपको चार प्रशने दिये गए है पहला प्रशन उसका उत्तर दूसरा प्रशन यानि कि उसका उत्तर प्रश्ण नमबर तीन का जो है को खो गो और घो तो ये हैं आपके तीन तीन अंक के और ये है आपका पध्यभाग पध्यभाग में जो है ये कैसे दिया है मेगाये का सूर के पद विनय के पद और चलना हमारा काम है तो यहाँ पर इसका उत्तर ये को वाला कभी तीन माग का भी आदे सकते हैं इसलिए आप कोशिश करें कि कम से कम आठ से दस लाइन में उसका उत्तर लिखे खो गो और घो तो ये जो है बहुत अच्छे प्रश्ण लिखे है इसलिए उनको पूरे पूरे माग दिये गए है कुछ-कुछ स्कूलू में ये पढ़ाया जाता है तो उनका भी उत्तर इसी प्रकार लिखना है दो-दो अंक के लिए कितनी लाइन और तीन-तीन अंक के लिए कितनी लाइन लिखनी है तो ये हमारा प्रेजेंटेशन है और आप इसी तरीके से लिखें और पूरे के पूरे अंक प्राप्ट करें और आशा करता है कि आप यह सब फलो करेंगे और अच्छे अंक प्राप्ट करेंगे अब last में हमारा एक रह गया एकांकी संचे का एकांकी संचे में चार प्रश्नी दिये गए हैं इन चारों प्रश्नों का उत्तर कैसे लिखना है तो मांक का देखो ऐसे लिखना है को और खो दो में से दो अंक मिला गो और गो तीन में से तीन अंक मिला कहीं कोई गलती नहीं है तो आपको भी अपना पेपर का प्रजेंटेशन ऐसे ही देना है तो यहाँ पर हमारा पूरा पेपर प्रजेंटेशन हो गया है आशा करती हूँ आपको बहुत कुछ समझ में आया होगा और आपकी सारी दुविदाएं दूर हो गई होंगी और इसी के साथ all the best